जाना चाहिएगे आप अपनी विडियो की ज़णी की तरह देख रहे हैं विडिबाना में ने गारा में टेखे हैं मैं देख कहां पा रही हूं ज़णी को अपनी बस पहर पर लिग्टो दिखाई देख रहे हूं सब सनसी इतना हब था इतने सारे मेरे moods, variation अपे इतने work have done इतना हड़ नहीं था… मतलब मैं थोड़ी Siad thi कि मेरी journey देखने से पहले ऐसा हुआ, बर मैं खुश भी थी क्यूभी क्यूद कि अगर ऐसा होने माला था कि मैं इलिमनेट होने वाली थी तो फ्राइडे को नहीं हुआ उसको बिग बॉस ने मतलब फिनाले से दो दिन पहले सोचा के रखते हैं कि मेरा उस घर मेरा रहना उन्हें अच्छा और ज़रूरी लग रहा था तो इसलिए मैं थी तो मुझे अच्छा रगा मतलब मुझे यह नहीं कि मैं जब अंदर जा रही थी तो मुझे पड़ा था जब यही सोच के किया था कि मुझे जाना और मैं जाओंगी ही क्योंकि मुझे मेरी जर्णी देखनी थी अच्छा पूचा पूचा भी गया था बट ऐसा कुछ भी प्लान करके नहीं गया थी मैंने सोचा था कि महां पर जो बी सिच्वेशन आईगी उसकी अकोर्डिंगी मैं हैंडल करूंगी सारी चीज़े क्योंकि मैं प्लान करके नहीं करते हैं तो लोगों ने बाद में हमारी एक दोस्ती ऐसी थी जो डे वान से एंड तक रही है बीच में बहुत लोगों ने ट्राइ किया कि हम दोनों अलग हो जाएं छोड़ दे एक दूसरे को उनके साथ रहने लग जाएं बहुत बार ऐसा हुआ लेकिन हमको एक दूसरे पर ट्रस्ट था और हमारी सोच कहीं ना कहीं मिलती थी और हम टाइम भी हम पर स्पेंड करते थ बात पारस दे थे वोड़े और हमंट लेक्त एक आलों प्रस बीच में में अजाते हैं क्योंकि हमारे ओपर ब्लेम लगाने जैसा कुछ था नहीं मैं स्ट्रॉंग थी मैं टास्क भी बहुत अच्छ से परफॉर्म करती थी और जगडे भी मेरे हो जाते थी मतब सब चीजे मैं करती थी मैं थोड़ी तफ थी इसको लोगों ने सोचा है चलो ठीक है इस बात का मुद्दा बना के वीक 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 बोल के इस चीज का टैग दो तो मुझे फरक नहीं पड़ता क्योंकि वहां पर ओर लोगों को बहुत टैग मिले थे चेला, चमजा, काम-चोर, फस-फसाना बहुत साले टैग मिले थे तो मुझे दिल वा दिया के पारस की बिना मायरा कुछ नहीं है हाँ, डेफिनिटली मैं उसके बिना कुछ नहीं थी उस शो में क्योंकि मुझे उसका सपोर्ट चाहिए था अगर वह नहीं होता तो मैं कुछ और तरीक से किसी और साथ होती है, और अगर मैं नहीं होती हमा क्या नहीं होती तो शाय वह किसी और केसा थे. काफे नमदा हो इसीतार के साथ चाहिए अकला मेरे फर्स टास्ट पी अगेंस रहते हैं तो मुझे तब सेही उन पर गुस्ता आने लग गया था तो मतलब वह चीजे थोड़ी खराब होती गई फिर खराब होते होते जादा हो गई फिर एक वीकेंड पे आया था अगे हमारे बच्चे आया थे हैं जो माहरा और सिदाद मनका थे तब वह अन स्ट लग यह था थाल रहते हैं तो तो फिर दीरे उनका बीहेवर चेंज हुआ तो मैं भी करने लग गई तो फिर दीरे दीरे तब अच्छ दोस न गया एंड में छाए उस घर में मैं को पारस और स तो पहले ज़िए पहले पहले के साथ कि आपकी बॉर्णिंग एंड में पाप्राइब की ती अच्छी पहले वहां पर घर पे न हमेश्या सब ने मुझे नॉमिनेट किया और सब मेरे अगेंस्ट रहे हैं मुझे पता है कि सब लोग मुझे दिल से बहुत पसंद करते हैं चाहिए वो असी मुझे रश्मियो उनके दिल में मेरे लिए प्यार था वो कही न कहीं एक सॉफ्ट कॉर्णर था जो जगड़े हो जाते थे आपर कर लेते थे कि ठीक है तो बट ऐसा कुछ नहीं था कि दिल से बहुत सारे मतलब मैं इतना तो कभी अपनी पूरी बाइस सल की उमर में नहीं रोई हू जित्ता में रोई हू और इतना मैंने कभी नहीं चिलाया और मुझे भी ऐसा हो रहा था यार मैं कितना चिलाती जहीं अब ये वेन देखा नहीं थोड़े थोड़े क्लिप्स देखे पर बाहर वालों के लिए कहना बहुत एजी है कि क्यों करते हैं अन्दर सिच्वेशन ऐसी हो जाती है कि नहीं समझ में आता है गुसा आपके उपर इतना हावी हो जाता है जब आपको पता कि ये चीज़ गलत है तो बहुत हो जाता है तो फिर काफी सारी शेट्स देखने को कि मैं इतनी लॉयल हूँ अपने दोस्तों को लेकर तो अच्छा लगा सिच्वार को बना होना काफी कॉंटो वर्शन मुद्दा भी बन गया है लोगों को बलगता है कि कालर काफी काफी बायस हो गया थे जा कहना जाएंगे आपका क्या अपिण नहीं बना क्योंकि मैं जाद कुछ मतलब नहीं देखा प्रशन में इतना या पर इस चीज़े नहीं देखी इस चीज़े में मैं क्या कहूं हो भी वह डिजर्विंग थे वह जीत कए थे तो सभी डिजर्विंग मेरी नाजर में अब जिसको वोट आए जादा वह जीत गया मैं क्या हूंने इस चीज़े मैं मतलब मैंने से थोड़े प्रोमो देखे शो नहीं देखा वाइव प्रोमो से इस लूइन सो अमेजिंग कि बहुत एंटर्टेनिंग होगा और काफी अच्छे कंटेस्टेंस भी आया हूं उसमें लड़की लड़के तो मज़ा हैगा लोगों को और बिग बॉस का घर है मैं टिप्स दे दूंगे उनको मिलें नहीं अभी क्यों करके अनर लॉक माचुकी है मिल जाए उससे मिसे अल्दबेस्ट कर दो चत्तिस आएंगी चत्तिस आएंगी पर मेरे जैसी तो उसके बिग बॉस भी नहीं लाएंगी उसके बिग बॉस भी नहीं लाएंगी पर मिल जाएगी अच्छी रड़की हैं काफी प्यारी है मस्त मैं और एक तो शेहनास की कौपी है हाई बाबजी, मस्त है, लड़के भी अच्छा है रश्मी और सिदाथ को तो हमने देखे लिया है तो उसे जादी करोगी तो क्या आप जाएंगी आप जाएंगी थे पैनल और इंपे विटाह कुछ पता नहीं, देखते हैं से लड़ते हैं करनी करनीत भी नो выпरोटेओंछे थे श्मी। य है मैं रही है, रही हना है, रही है मैं रही है क्या कि बहुत प्यार दिया है म число sebelum फीदी कर लिए स्ब्स्मीय थे चाहे है, रही किए कि रही जाए है और ऐसी चीज़े करते रहा क्योंकि हम एक सपोर्ट मिलता है कि हम जनके लिए कर रहे हैं वो हमें पसंद कर रहे हैं तो फिर आप दिल से हमारे लिए करते रहो हम जान लगा देंगे आपके लिए करने के लिए तैंक यू सो मच, I love you guys मैं देख कहां पा रही हूं जड़नी को अपनी बस फोन पर इस दिखाएवे नहीं वही देख रही हूं बहुत अच्छा लग़ा देखके कि इपतना सब कुछ कर लिए और इतने सारे मेरे मूर्स्स विरियेशन सब देखने करें लिए तो अच्छा लग़ा लग़ा अपे इसने वर्क के दाया है, सदन एविक्षिन, कि इतना हाट था उसको समझ भाई था? अब हाट नहीं था, मतलब मैं थोड़ी सी साट थी कि मेरी जर्णी देखने से पहले ऐसा हुआ अब मैं खुश भी थी क्यों कि अगर ऐसा होने वाला था कि मैं मतलब इलिमिनेट होने वाली थी तो फ्राइडी को नहीं हुआ इसको बिग बॉस ने मतलब फिनाले से दो दिन पहले सोचा के रखते हैं कि मेरा उस गहर मेरा रहना अच्छा और ज़रूरी लग रहा था तो इसलिए मैं थीर तो मुझे अच्छा लगा क्योंकि मुझे मेरी जर्णी देखनी थी एंड तक at least मैं एंड तक रहूंगी वहां पर और वह हुआ तो अफ़र तक नहीं तो कोई बात नहीं बट एंड तक रही हुआ क्या कुछ स्ट्राट्टी की आपने प्लान करती थी बिपो एंट्रिंग और था मुझे से पूछा भी गया था बट ऐसा कुछ भी प्लान करके नहीं गए थी मैंने सूछा था कि वहां पर जो बी सिच्वेशन आएगी उसकी अकॉर्डिंग्ली मैं हैंडल करूंगी सारी चीज़े क्यूंकि मैं प्लान करके नहीं करती चीज़े सदन ली करती तो लोगों ने बाद में हमारी एक दोस्ती ऐसी थी जो डे वान से एंड तक रही है बीच में बहुत लोगों ने ट्राइ किया कि हम दोनों लग हो जाएं छोड़ दे एक दूसरे को उनके साथ रहने लग जाएं बहुत बार ऐसा हुआ लेकिन हमको एक दूसरे पर ट्रस्ट था और हमारी सोच कही ना कही मिलती थी और हम टाइम भी हम पर स्पेंड करते थे सा बीच मेरे चार महीने चार दिन में निकल के पता ही ने चाला और दूसरी बात लोगों ने पहले लोग यह कहते थे कि जब बात करो या कुछ भी करो तो माहिरा बीच में आ जाती है वो बात ही नहीं करने देती है फिर उनको लगा कि यह वाला प्लान तो काम नहीं कर रहा है जब भी माहिरा से बात करो पारस बीच में आ जाता है हम तो माहिरा से बात ही नहीं कर पाते है फिर बोलते हैं पारस गायब हो गया और दूसरी सरफ यह भी कहते है कि माहिरा पारस की परच्छाई है तो गायब इंसान की परच्छाई कैसे हो सकते हैं तो उससे फरक नहीं पड़ता क्योंकि हमारे उपर ब्लेम लगाने जैसा कुछ था नहीं मैं स्ट्रॉंग थी, मैं टास्क भी बहुत अच्छे से परफॉर्म करती थी और जगडे भी मेरे हो जाते थी मैं तब सब चीजे मैं करती थी, मैं थोड़ी तफ थी उसको लोगों ने सोचा है चलो ठीक है इस बात का मुद्दा बनाके वीक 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 बोलके इस चीज़ का टैग दो तो मुझे फरक नहीं पड़ता क्योंकि वहां पर ओर लोगों को बहुत टैग मिले थे तो मुझे दिलवा दिया कि पारस की बिना मायरा कुछ नहीं है हाँ, डेफिनेटली मैं उसके बिना कुछ नहीं थी उस शो में क्योंकि मुझे उसका सपोर्ट चाहिए था एगर वो नहीं होता पर इस शो में तो मैं कुछ और के साथ होती होती order और मैं नहीं होती तो शायद वो किसी और के साथ होता काफी नम मैं हौ अ शुरू में हम दोनु क्रते कहप थे हमारी मैच्ई नहीं करते हैं हम अलग-अलग सोचते थे हमारे टास्पी अगेंस राते थे और लाइक मेरा फर्स टास्पी उने ही किया था जिसमों मुझे कुछ लग आ रहे थे तो मुझे तब सही उन पर गुस्ता आने लग गया था तो मतलब वो चीज है थोड़ी-थोडी खराब होती गई फिर खराब होते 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 जादा हो गई घर एक वीकेंड पर आया था लाइक हमारे बच्चे आये थे जो माहरा और सुदाद मनके अटाए तब वो मसलाव लग सगए तब वो शुदाद मे लड़के अब लड़कें तो फे धीरे दो